तो ओवर जो गंडपती ओवर और निति दार्वेकर पहला ओवर लेकर पावर प्ले की गेन बाजी में तो खेलके शुरुवाद अंपायर का इशारा कामेंट्री बॉक्स के और आपके लिए समय दे चुके हैं अंपायर 25 मिनिट का पहले गेन शाटाम पॉल मिडविकेट पर और जब तक डीप मिडविकेट बाउंट्री पर फिल्डर गेन को फिल्ड गरते थरो करते एक सिंगल आराम के साथ पुरा किया दोनों बल्ले बादुने एक रन के साथ रनों का शुरू किया शान स्ट्राइकर स्क्रिकेट टीम ने तो तो शान स्ट्राइकर वाड़े सांगे बल्ले बाजी कर रहे है मैदान पर और अनिति नर्वेकर अपने बॉलिंग मार्क पर अगली गेन लेकर बैकपट पर कट किया बड़े कोप सुरते के साथ डीप कवर पॉइंट बाउंडरी पर गेन आती हुई चार रन के लिए डीजे चौके के साथ स्कोर पहुचा टोटल पाच पर बिना किसी नुक्सान से चौके के इस बार उक्या गेन को डीप स्कोर लेक सिमारे का से बाहार गेन सिक्सर छे रन के लिए डीजे टेंग टेंग डीजे बहुत अच्छी शुरुवात स्टान स्टाइकर्स वाड़े संगे करिके टीम की दो बड़े शॉट चावका चक का लगा नेती नर्वेकर जो पहला ओवर जारी है मुकाबला पांच ओवर का दोनों के बीच में एक मैच को जीच चुके दूसरा मुका गेन थोड़ी से दूर बिल्कुल जा रही जा चुकी थी और वो एक बार फिर से वापस आ चुके मैदान पर सद्गिरी नाइक सर्वामन मैकर और दिनेश नाइक ये त्री मूरतीस अंपारिंग के जिम्मेदारी के साथ एबी 25 बरत अरकस और पूरी टीम उनके लाइव प् बनाया और सामने एक बार स्ट्राइक पराते वे स्टाइक पाह इसगाओ कर सामना करते वे नितिन नर्वे करकी अग्ली गेन का करें हैं का 16 रन बिना किसी नुक्सान से एक अच्छी शुरुवात शान स्ट्राइकर्स वाड़े सांगे करके टीम की 16 रन टोटल बीना किसी नुक्सान से दोनों बल्लेबाज बिल्कुल जम कर बल्लेबाजी मैदान पर एक और से लतीप और सनेश गाउ कर और पेज गेन एक सुन्दर शॉर्ट मिडविकेट कोई फिल्टर मौजूद नहीं था बहुत दूर का ग्यापता लांगान और मिडविकेट के बेच में और वही पर गेन निकले चार रन के लिए पहले और का खेल समापत हुआ एक अच्छी शुरुवात बीना किसे नुकसान से शान स्ट्राइकर टोटर स्कोर बीस रन स्कोर बोट पर डीजे जो दूसरा ओवर चलता हुआ मैं आजका एक अच्छी शुरुवात पहले ओवर का केल समापत होने के बाद और गेन बाजे में परिवर्तन मैदान पर अमित गावकर आचुके गेन बाजी करने के लिए खुद का पहला गणपती ओवर जो दूसरा पहले ओवर का केल समापत हुआ एक बहुत अच्छी शुरुवात स्कोर बीस रन शान स्ट्राइकर वाडे सांगी क्रिकेट टिम मैदान पर बल्ले बाजी करती भी लतेश और लतेश के साथ सनेशका उकर बैकपूट पर कट के इस बार कवर पर फिल्डर रन आउट का खत्रा ओहातों में थ्रो होना चाहिए था डिरेक्ट की कोशिश रही अगर इस टंपों पर लगती निशाना लगता तो बाद बिल्कुल बन सकती थी लेकिन अगर थ्रो होता हातों में थो भी बात बन सकती थी और इसे बीच सिंगल बन गया स्कोर के खाते में और इस एक रन के साथ स्कोर टोटल 21 विदाउट लॉस 21 पर पहुचा टोटल स्कोर अप्टम से बाहर जाने दिया छोड़ा वाइड बॉल का इशारा अंपायर का राउंड रेकिट गिन बाजी कर रहे हैं अमित और इसे बीच और एक सिंगल बन गया स्कोर के खाते में स्कोर पहुचा टोटल 22 वाइस रन पर दूसरा ओवर मैच का जारी मुकाबला पांच ओ और कुछ आवास बिल्कुल सुनाई दी ती लेकिन गेंट क्यारी नहीं हुए मेरे काल से विकेट के पर के तोड़े आगी गेंगिरी क्याच का मौका नहीं मिला बिल्कुल और एक डॉट गेंग के साथ अपने बॉलिंग मार पर अगली गेंग लेकर अमित अपनम से बाहर फिर से थोड़ सा लाइन पर भटक रहे है राउंड विकेट के इनबाजी कर रहे है अमित और अम्पायर का इशारा वाइड बॉल का एक सिंगल अतरिक रन के साथ स्कोर के खाते में जूड़ गया शान स्ट्राइकर्स वाड़े सांगे क्रिकेट टीम बल्लेबाजी मैदान पर करते हुए पाच ओवर का मुकाबला तेल दूसरा ओवर जारी गंपती ओवर चलता हुआ अड़े बल्ले से खेला मिड़ान पर फिल्डर रनाओट का कत्रा जी अपील जरूर हुआ और अंपायर का इशारा आ चुका है थर्ड अंपायर की और और हमारे विल्कुल अलिस्टन डिमिलो वो जुड़ चुका है जो के स्क्रीन के साथ देखना होगा क्या हुआ हुआ व देखना होगा बल्ला हवा में है या बिल्कुल लाइन से अंदर बल्ला जो कि अटच्स हुआ यह बात देखने को बिल्कुल मिलेगी और वही पर फैसला होगा जो अबी 25 डायू प्रसारेंड और उनी के साथ जूड़ चुके है अमरे एलिस्टन डेमिलो बिल्कुल देख रहे है क्या हुआ मैदान पर रनाउट के लिए अंपर का कॉल आज चुका है कॉमेंटरी बॉक्स की और आज तीसरा दिन कल रहेगा चौथे दिन का मुकाबला सुबह के सत्रमे कांड कोना ब्रदर्स कामाक्षी क्रिकेटर्स पोंडा साइद आमोदर मढगाव इशा एडवेंचर्स वासको आरव इलेवन कुर्चुडे आटोटेक क्रिकेटर्स पंजिम गुम्टेश और ही यह कल के दिन में चौ biased हिस्सा ले रही है कि सैंफी पानल के दो मुकाबले और आब दोनों मुकाबले में एक गोवा और एक ऑल इंडिया कि लाडिए आप बिल्कुल ले सकते आज आतर दो ग похож चिर दिए ऐधो हेए है नटाउट चलो बल्लेबाज बज गए बिल्कुल एक रण इससे बीच में मिल गई स्कोर के खाते में तो इसलिए तोड़ी देर लगी और एक रण इसे बीच में बन गए स्कोर के खाते में 24 पर पहुचा टोटल स्कोर 24 गंपती ओवर जारी है ओपनिंग जोडी मैदान पर सनेश गाउकर और लतेश ये शान स्ट्राइकर वाड़े संगे क्रिकेट टीम की इस बार बहुत ही बहुत इंचाओ डीप एक्सा कवर बाउंडरे पर गेंच ली गई शिक्सर छे रन के लिए दीजे टोटल स्कोर हो चुका है तीस रन बहुत इवेतिन चाटाम पूल ओंगान बाउंडरे पर शे रन के लिए और एक बड़ा शॉट बल्ले बाजी में स्कोर पहुचा थर्टी सिक्स डीजे अच्छी शुरुआत मैदान पर दोनों बल्ले बाजों के और से सनेश कावकर और लतेश अच्छी गेन इस बार पुलर लेन की गेन खेला आफसाइट पर कवर पर फिल्डर अब इस बार कोई रन नहीं मिला तो दो ओवर का खेल समाफ दुआ और दो ओवर की समाफ दिके बाद टोटल स्कोर 36 चती सरन बिना किसी नुक्सान से बिजे पॉल्डिंग में परिवर्टन प्रिवर्टन पावर प्ले का खेल समाप्द हुआ और बॉलिंग मार पर आचुके सचिन मावलन कर स्टाइक पर सनेश गिनबाजी पर सचिन दो ओवर का केल समाप दुवा और तीसरे ओवर की मैदान पर शुरुवार पहले और में बने 20 रन दूसरे ओवर में बने 16 रन पल्टी पल्टी की कोशिश तोड़ी शॉट अप लेंगे अप्स्टम पर अगर सामने सिदा खेलते तो अफसाइट पर कवर पॉइंट पर रन बन सकते थे लेकिन यही गलती की थी पिछले मैच में मेरे काल से समर्थ गावस ने और बिल्कुल इस टुर्नामेंट के साथ रु डिजे अच्छी बल्ले बाजी हो रही मैदान पर शान स्ट्राइकर वाड़े सांगे क्रिकेट टीम के और से अब तक सफलता की तलाश में है सत्या देवी प्रेंट सरकल और उसकर नईबाग क्रिकेट टीम फिल्टास गेन डीप मिडविकेट पर गेन चली गई बाउंडरेन के दरब लेकिन एक अच्छी फिल्डिंग बहतरे इन फिल्डिंग और जब तक गेन को उठाते फिल्ड करते तरो करते तब तक दोर रन प्रेंट सरकल पर उसकर नईबाग क्रिकेट टीम को डिजे झाल को झाल कि उनके तक our और जरमाग करते हैं प्रोजे फर्नांडिस कौन बुलेगा इसकी लड़ी को पानपारा क्रिकेट प्रतिविता में क्या शांदार खेल किया था और वही आ चुके मैदान पर लेकिन पहले विकेट के बीच में बड़ी साधियदारी बंदी शांस्ट्रेकर्स वाड़े संगे क्रिकेट टीम के और से ब्रेक्टू मिलाया विकेट चैट काया सचिन मावलन कर अपने बॉलिंग बार पर और सामने नहीं बल्लेबाद रोजे अमपार से गाड़ लेकर सामना करेंगे आने वाली अगली गेन का अच्छी गेन इस बार हलके से कलाएक को क्या मोड आगे इनको और जब तक शार्ट स्क्रेयर लेक पर स्क्रेयले कम पार के बगल में गेन को फिल्ड करते तब तक एक सिंगल पूरा किया दोनों बल्ले बाजुने अपना खाता कोला आते आते एक रंड के साथ रोजी ने पर हलके से चौप किया इनको कवर पॉइंट पर फिल्डर एक सिंगल एक रंड दूसरे की शंका को बिलकुल समाप्त कर दिया लेकर पॉइंट पर फिल्डर इनको फिल्ड करते एक ही रं मिल गया स्कोर के खाते में तो इस सिंगल के साथ 3 ऑवर का खेल समाप्त हुआ और 3 और कि समाप्ति के बाद टोटल स्कोर कि चवाली स्रंथ एक विकेट पर आउटो कर वापस सोलो पर सनेश सामने तीन चक के एक चौका लगा कर बल्ले बाजी अभी कर रहे हैं पच्चिस पर लतेश और रोजी आते आते सिंगल के साथ युन्होंने अपना खाता शुरू किया देखना होगा आने वाले दो अवर का खेल मैच का अभी भी बाकी गेनबाजी में और एक परिवर्तन साइधत कोठावले आचुके गेनबाजी करने के लिए और सामने बल्ले बाजाई लतेश नांस्ट्राइकर एंट पर रोजी तीन ओवर का केल समाप्त हुआ जवाली स्रन एक विकेट पर चोटे गेन उक्किया इस बार बैकवर्स कर लेक पर डीप पर गेंग चली गई स्री मारेका से बाहर पचास रन इसे के साथ शान स्ट्राइकर वाड़े सांगे करके टीम के पचास रन पूरे हुए तैंक्यू डीजे पचास रन एक अच्छा टोटल चौटा अवर जारी है बलिंग मार्क पर साइदत 31 पर बल्ले बाजी कर रहे है लतेश बार गोमकर मारना चाहते थे एक बैटक शॉट गयन बल्ले पर नहीं आई गयन चली विकेट की पर के हाथों में कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं स्कौर बोट पर टोटल पचास एक विकेट पर आउट उकर वापस सने श्गाव कर स्लोवर वन बिस टाइम शॉट मिड़ान पर मौका बनेगा पिल्डर गेन के नीचे और इसे के साथ दूसरा विकेट चला गाया मैदान पर शान्स्ट्राइकर्स का डीजे कर दोड़ मिड़ान पर देख विकेट है झाल झाल गेंचली के स्लिप की तरह एक सिंगल के लिए निकले दोनों बल्लेबाद लेग बाइज का इशारा अंपायर का और इस लेग बाइज के साथ एक रन मिला स्कोर में 51 टोटल 51 लॉस अप्टू विकेट एक अच्छी इनिंग के लिए सनेश ने सोलर रन बनाए लटेश ने बना झाल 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 कि नटाउट तो रिवी लिया था गेन बाज ने लबी डबली के आप फिल वा था लेग बाइज का इशारा अंपार का लेग बाइज के साथ एक सिंगल बन गया स्कोर के खाते में और स्कोर टोटल हो चुका है फिप्टी वन फिप्टी वन लॉस अप्टू विकेट जोटा ओवर साइधत गेन बाजी कर रहे हैं और स्टैक पर रोजी बैकपट पर कट करना चाहते थे बल्ले का भीतरी की नारा रन लेना चाहते थे रन के लिए निकले भी थे लेकिन स्लिप पर शॉट्टर बैन पर फिल लेकरेन पर महित गावकर और बॉलिंग बार पर साइधत चौता ओवर मैच का जारी है पांच ओवर का मैच और पिजगेन आउनसाइड पर खेला ताव करनर पर फिल्डर गेन को उठाते फिल्ड करते एक थोग करते विकेट के पर क्यातों में एक अच्छा थोग एक सिंगल और बढ़ गाया स्कूर के खाते में खेल और एक ओवर का समाप्त हुआ एक अच्छा ओवर रहा चार ओव की समापती के बाद टोटल 52 लॉस अप्टू विकेट इसे टेंक डीजे अन्ती मोवर आकरी ओवर और गेनबाजी के लिए आचुके है अम अच्टाइक परोजी और गेनबाजी के लिए अमर गड़ेकर दुरदुर दुमाई की फिल्ड पाच्वाह और आकरी ओवर बल्ले बाजी करी आए शान स्ट्राइकर्स वाड़े संगे क्रिकेट टीम सुन्दर शॉट ऑफ साइट पर रहेगा चाप ड्राई थोड़ी से अनवराट फिल्डिंग में लेकिन दूसरे रन का मौका नहीं मिला एक रन जुड़ गया टीम के स्कोर के खाती में त्रिपन पर टोटल स्कोर आगे बड़ा फिफ्टी थी लॉस अफ्टी विकेट दो बड़े शॉट अभी भी चाहिए शान स्ट्राइकर्स वाड़े संगे क्रिकेट टीम को 65 के आस पास जाने के लिए और सामने कोशिश होगी सत्याद भी फ्रेंट सेर्कल एक लफ्टेट शॉट अफसाइट पर लोंगाप पर फिल्डर अमित गेन के निचे आते क्याश को दो बोसते तीसरा विकेट मोहित गावकर आउटो कोर मापत तीसरे विकेट में डिजे यह द्यूट जोब आण जोड़ाइए नियुट जोड़ाइए अजयूट बेटर आप पर बाबल जोड़े बहुत लेकिन उसे के साथ बल्लेबाजी में भी बहुत अच्छी बल्लेबाजी और वह मैदान पर आ चुक है स्कॉर बड़ पर टोटल फिप्टी थ्री लासब त्री विकेट अंती मोवर का खेल सामने अच्छी गेंदबाजी भी कर रही है सत्या दिभी प्रेंट चर्कल पॉरस कड एक नईबा क्रिकेट टीम कि अक्री ओवर सामने दो शॉट चाहिए और दूसरी और रोकने पड़ेंगे दो बड़े शॉट लेप्ट हैंडर बाबल जोरे स्ट्राइक पर और फुल्टास गेंद लेकिन उतना बड़ा मौका नहीं मिला स्क्राइब बाउंटरी पर फिल्डर गेंद को उटाते फिल्ड करते एक सिंगल बन गया अंपायर का इशारा फुल्टास या बीमर के लिए अंपायर का कॉल आ चुका है पुल्टास गेंद या बीबर देखा जाएगा एक सिंगल बन चुका है मैदान पर आते आते बाबल जोरे ने अपना खाता खोला है इस एक रण के साथ और देखना होगा क्या हुआ वाइप इस गेंद पर देखा जा रहा है नो बाल चलिया और एक रण बन गया स्कोर के खाते में 55 टोटल और आने वाले गेंद होगी अंपायर का इशारा होगा आने वाली गेंद के लिए जरूर होगा जो फ्री हीट का जी बिलकुल 55 रन 55 लॉस अप त्री विकेट सामने बावल जो रहे आते आते मौका मिल चुका जोकी रोजी आचुके है स्टाइक पर उनके लिए मौका आचुका है फ्री हीट की गेंद बाजी का और देखनों का फ्री हीट पर क्या होता है अबर गड़े कर अ एक हवाई पायर गगंचुम्बिस एक सर्चेर रन के लिए डीजे अचुके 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 बिलकुल चर्चा हो रही ते है स्कोर हो चुका है सिक्स्टी वन फ्रीट की गेंद पर बड़ा शॉट लगा रोजी के बल्ले से ओ फिर से एक बार उड़ाया क्या मौका मिलेगा कवर पर कवर पॉइंट बाउंडरी पर गेंच लिगेई डीप कवर पॉइंट बाउंडरी पर सिक्सर छे रन के लिए है डीजे पर्टल स्कॉर हो गया सिक्स्टी सेवेन ओ यह गेंड पुलर लेंड की गेंड शपलो कर आंसाइड पर खेलना चाहते थे गेंड चलीगी विकेट कीपर के हाथों में कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं स्कॉर वही पर रुकावा हमर गेंड बाजी कर रहे इस आखरी ओवर में लेकिन जो दो शॉट चाहिए थे व वाड़ सांगे क्रिकेट टीम के लिए तोटल स्कॉर हो चुका है 67 लस अफ थ्री विकेट अच्छी गें जोरदार अपेल आउट जो बिलकुल मिनिस्टम पर ये गेंटी क्रॉस खेलना चाहते थे रोजी और सफलता मिलती भी अच्छी एल्बी डेवल्य करार गोशित चौते विकेट का पत्तन हुआ मैदान पर सड़ सड़ रन चार विकेट के नुकसान पर अच्छी एविनाश सर तैंक्यू तो यह था बल्ले बाजी का लेका जो का 16 रन बनाए सनेश गावकर ने लतेश ने बनाए 31 रन रोजी ने दो चक्के लगाए 15 रन बनाए बल्ले बाजी होती है कॉमेंटर बॉक्स में एक बार फिर से जूर जाते आई है सर हरिश काकोड करके साथ 68 68 का टाउटल टारगेट है मैच को जीतने के लिए झाले होती है झाले है झाले है झाल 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 झाल